लगभग 10 साल बाद हुए जम्मू और कश्मीर विधानसभा चुनाव में इंडिया अलायंस ने बड़ी जीत दर्ज कर भारतीय जनता पार्टी को चारों खाने चित्त कर दिया है। जम्मू कश्मीर की जनता ने स्पष्ट रूप से अपना जनादेश नेशनल कॉन्फ्रेंस को देकर कश्मीर की सत्ता की चाह रखने वाले भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से दूर रखा है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के प्रमुख नेता farooq abdullah ने विधानसभा के नतीजों में भारी बहुमत मिलने के बाद ऐलान किया कि उमर अब्दुल्ला ही जम्मू कश्मीर के अगले मुख्यमंत्री होंगे। दस साल के बाद कश्मीर में एक स्थिर सरकार बनने जा रही है। वहीं दूसरी तरफ साल 2019 में केंद्र की modi सरकार द्वारा आर्टिकल 370 को हटाने के बाद कि ये पहली सरकार होगी जिसको सरकार बनाने का जनादेश जनता से मिला है। omar abdullah अब जम्मू और कश्मीर के मुख्यमंत्री तो बनेंगे, लेकिन अब जम्मू और कश्मीर के पास राज्य का दर्जा नहीं है। जम्मू-कश्मीर अब केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। तो जाहिर सी बात है कि जम्मू-कश्मीर के आने वाले मुख्यमंत्री omar abdullah के लिए ये राह आसान नहीं होगी। नमस्कार, मेरा नाम है अतुल और आप देख रहे हैं The Wire. इस वीडियो में बात करेंगे जम्मू-कश्मीर में इंडिया गठबंधन की बम्पर जीत और मुख्यमंत्री बनने जा रहे omar abdullah के सामने की चुनौतियों के बारे में। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर और हरियाणा के एक साथ चुनाव हुए थे। हरियाणा में bjp लगातार तीसरी बार राज्य में सरकार बनाने जा रही है। वहीं दूसरी तरफ जम्मू-कश्मीर में इस बार जनता ने इंडिया गठबंधन को स्पष्ट बहुमत दिया है। कई सालों बाद जम्मू-कश्मीर को एक स्थिर सरकार मिलने जा रही है। farooq abdullah की पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस ने इस विधानसभा चुनाव में जबरदस्त वापसी करते हुए 42 सीटों पर जीत हासिल कर ली है। वहीं दूसरी तरफ 6 सीटों पर जीतकर congress पार्टी भी सरकार का हिस्सा बनने जा रही है। आपको बता दें कि कुछ महीनों पहले ही लोकसभा चुनाव में omar abdullah को हार का सामना करना पड़ा था। बारामूला लोकसभा सीट से इंजीनियर रशीद ने 2 लाख से ज्यादा वोटों से omar abdullah को शिकस्त देकर जीत दर्ज की थी। omar abdullah राजनीति में अनुभवी खिलाड़ी है। वो पहले भी जम्मू-कश्मीर का मुख्यमंत्री पद संभाल चुके हैं। उनके पिता और नेशनल कॉन्फ्रेंस के प्रमुख farooq abdullah भी जम्मू-कश्मीर की राजनीति में कई सालों तक लगातार सक्रिय रहे हैं। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि 2019 में केंद्र की modi सरकार ने जम्मू-कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बनाया था। इसके बाद यहाँ पर ये पहला चुनाव हुआ है। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने यहाँ पर सबसे बड़ी जीत दर्ज की है। कश्मीर की जनता ने पूरा भरोसा इंडिया गठबंधन पर जताया है, तो उस भरोसे पर खरा उतरना omar abdullah की पहली प्राथमिकता होगी। साथ ही में केंद्र के सरकार के साथ भी उनको दो हाथ करने पड़ेंगे, क्योंकि कश्मीर में अभी केंद्र शासित प्रदेश है और वहां पर उपराज्यपाल के पास ही पूरे सर्वाधिकार है।
केंद्र की सहमति के बिना कश्मीर का मुख्यमंत्री कोई भी फैसला अकेले नहीं ले सकता। देश की राजधानी दिल्ली में हम लगातार देखते आ रहे हैं कि दिल्ली में तो आम आदमी पार्टी सत्ता में है, लेकिन दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल को हम लगातार देखते आ रहे हैं कि वो किस तरह से सरकार चलाने के लिए या कोई भी फैसला लेने के लिए एलजी के दरवाजे पर हमेशा दस्तक देते थे। और अभी भी जो दिल्ली के मुख्यमंत्री है आतिशी, उनको भी कई फैसले लेने के लिए एलजी के दरवाजे पर दस्तक देनी पड़ती है। ऐसे ही हालात का सामना जम्मू और कश्मीर की आने वाली सरकार को भी करना पड़ सकता है। और omar abdullah के पास राजनीति का अनुभव तो है ही, लेकिन केंद्र शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री बनने का उनको कोई अनुभव नहीं है। ऐसा पहली बार होगा कि omar abdullah किसी केंद्र शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे, तो जाहिर सी बात है कि उनके पास चुनौतियों का पहाड़ देखने को मिल सकता है। खासकर जब केंद्र में modi सरकार और भाजपा की सत्ता है और जम्मू-कश्मीर में अब एक केंद्र शासित प्रदेश है, तो यहाँ के सर्वाधिकार अधिकांश जो शक्तियां है, जो डिसीजन लेने का पावर है, वो उपराज्यपाल के पास है। पूरे प्रदेश की कमान अब उपराज्यपाल के हाथ में है। वहीं दूसरी तरफ मुख्यमंत्री बनने जा रहे omar abdullah हो या congress के कई नेता जैसे rahul गांधी हो, लगातार ये मांग कर रहे थे कि जम्मू-कश्मीर को पूर्ण राज्य का दर्जा बहाल किया जाए। पहली बार केंद्र शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री बनने जा रहे omar abdullah केंद्र के साथ मिलकर किस तरह से सरकार चलाते हैं, या फिर वही दिल्ली की तरह जम्मू-कश्मीर में भी आगे केंद्र सरकार, उपराज्यपाल और राज्य की सरकार में संघर्ष देखने को मिलता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए The Wire.
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।